हाई फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो वर चैनल शुभी आइज री क्राफटार तो आज हम देखने वाले हैं कि हम एक क्यूट और 3D फ्रॉग स्कुईशी कैसे बना सकते हैं सो फ्रेंट्स लेट्स गेट स्टार्टे सो फ्रेंट्स चलिए हम जल्दी से अपनी स्कुईशी को बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए यहां पर मैंने इस तरीके की एक ग्रीन स्ट्रिप को कट किया है सो इस तरीके से आपर मैंने दो पिच्चर्स कट करके रखी हुई है फ्रॉग की जिनने मैंने कुछ इस तरीके से कलर कर लिया है और उन्हें मैंने टेप से कवर भी कर लिया है फ्रेंट्स अब आपको इस तरीके से टेप की help से इन दोनों पिच्चर्स को स्टिक करना होगा देख सकते हैं कि हमें इन तीनों पिच्चर्स को इन तीनों पेपर पीसिज को कैसे स्टिक करना है friends झाल झाल इस तरीके से हमें आपर पेपर पीस को इस तरीके से फ्रॉग की पिचर पर अटैच करना है टेप की हल्प से तो आप देख सकते हैं कि हमें इसे कैसे अटैच करना है तो पहले हमें स्ट्रिप की एक एंड पर टेप अप्लाई करना है और उसे दूसरी एंड से अटैच करना है इस तरीके से इसे अटैच करने के बाद अब हम अपनी दूसरी पिचर को भी इस पर अटैच करेंगे तो इसके लिए हमें इस तरीके से टेप अप्लाई करके और स्ट्रिप से हमें इसे अटैच करना होगा फ्रेंड्स इस तरीके से हमने आप पर सेकेंड पिचर को भी स्ट्रिप से अटैच कर दिया है और अब हम इसमें फोम के पीसिस फिल करने वाले हैं फ्रेंड्स इस तरीके से यहां पर मैंने एक एंड को स्टिक नहीं किया है क्योंकि हमें इसमें फोम भी फिल करना होता है और जब आपका फोम फिल हो जाए फ्रेंड्स हम इसे टेप से अटैच कर दिंगे इस तरीके से इस तरीके से हमारा फ्रॉग स्क्वीशी बनके रेडी है और अगर आपको यह पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा बाई बाई फ्रेंड्स